गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक्सिस बैंक के बारे में, जिसकी तरफ से एक नया वैकेंसी आया है 2020 का। तो आज की वीडियो में आपको इसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सेलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ वन बाय वन। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो उसको जरूर ज्वाइन करिए, मैं उसमें सारे वीडियोस के लिंक शेयर करता हूँ। ओके, तो बात करते हैं एक्सिस बैंक के बारे में। इसकी तरफ से एक नया वैकेंसी आया हुआ है Gold Loan Officer का। ओके, इसमें आपका कोई एग्जाम नहीं है, कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है और कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए मैं आपको इसके बारे में और डिटेल में बताता हूँ, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात की जाए तो कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। आपका एज जो है मिनिमम 20 साल और मैक्सिमम जो है आपका 30 साल होना चाहिए। इसमें आपका कोई एग्जाम नहीं है, कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, ओनली आपका एक इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू अगर आप क्लियर कर लेते हो तो यहाँ पे आपको जॉब मिल जाएगा। ओके, बात की जाए सैलरी की तो आपका सत्ताईस हज़ार रुपये से लेके तीस हज़ार रुपये पर मंथ तक यहाँ पे आपका सैलरी रहेगा। ओके, इसको अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है इकतीस जनवरी 2021 है, तो जितना जल्दी हो सके इसके लिए अप्लाई कर दीजिएगा। ओके, तो चलिए मैं आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके दिखाता हूँ कि कैसे आपको अप्लाई करना है। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके इस पर पहुंच सकते हो। ओके, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं Gold Loan Officer का पोस्ट आया हुआ है। ओके, आपका जॉब लोकेशन जो है जयपुर में रहेगा। आपको जॉब लगता है तो आपको जयपुर में काम करना पड़ेगा। ओके, लेकिन सारे स्टेट के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जॉब जो है आपका 19 दिसंबर 2020 को ही आ गया था। ओके, इसको अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है 31 जनवरी 2021 है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 0 से 3 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो कोई भी फ्रेशर कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। ओके फ्रेंड्स, स्किल की बात की जाए तो आपको जो है फिनेकल या अदर बैंकिंग सॉफ्टवेयर का नॉलेज होना चाहिए, आपका गुड कम्युनिकेशन होना चाहिए, रिटर्न एंड वर्बल दोनों। ओके, और आपका जो है प्रेजेंटेशन स्किल अच्छा होना चाहिए। दूसरी बात, ये थोड़ा प्रेशर वाला जॉब है तो आपको जो है प्रेशर हैंडल करते आना चाहिए, बट इतना भी प्रेशर नहीं होगा कि आप कर ना सको। ओके, बेसिकली सेल्स ओरिएंटेड ये जॉब है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो कोई भी ग्रेजुएट, कोई भी पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। ओके, अप्लाई करने के लिए सिंपल से आपको अप्लाई बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही अप्लाई बटन पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा।
जैसे कि आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा। यहाँ से आपको अपना चूज़ कर लेना है सैल्यूटेशन। ओके, और पूरा डिटेल यहाँ पे फिल कर देना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पूरा का पूरा डिटेल यहाँ पे फिल कर दिया है जो जो मैंडेटरी है। रिज्यूमे अपलोड करने के लिए चूज़ फाइल पे क्लिक करना है। चूज़ फाइल पे क्लिक करने के बाद आपका रिज्यूमे पीडीएफ फाइल में अपलोड करना है। 2 एमबी के नीचे आपका साइज होना चाहिए। ओके, उसके बाद यहाँ पे आप कैप्चा फिल कर दीजिए, जो आप देख सकते हैं मैं लाइव करके आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, सेम आपको ऐसे ही प्रोसेस करना है।
उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा, ऊपर पॉपअप शो होगा थैंक यू फॉर अप्लाई, ऐसा ही आपको शो होना चाहिए तो आपका फॉर्म सक्सेसफुली अप्लाइड हो जाएगा।
आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.